दुश्मन न करे दोस्त ने वो काम किया है।
हम बात कर रहे हैं बॉलीवुड की उस अदाकारा की जिसकी सादगी मिसाल थी, लेकिन उनकी अदायगी बेमिसाल थी।
तुमने थी कहाँ बात ऐसी।
सांवली सी सूरत वाली इस अदाकारा की आंखें ऐसी कि देखने वाला उनमें डूब जाए। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं smita patil की, जिनके हुनर का कैमरा भी कायल था। हमेशा लीक से हटकर किरदार निभाने वाली स्मिता अपने पर्सनल लाइफ में बिल्कुल अलग थीं। स्मिता भले महिलाओं की आवाज़ को बुलंद करने वाली थी, लेकिन असल जिंदगी में उन्होंने एक शादीशुदा मर्द से शादी करके तहलका मचा दिया था। जानेंगे smita patil से जुड़े तमाम दिलचस्प किस्से कहानियां। आप बने रहिए हमारे साथ।
और नहीं कुछ तुमसे कह।
नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे इस खास पेशकश में। smita patil हिंदी और मराठी फिल्मों की शानदार एक्ट्रेस रही हैं। स्मिता ने तेरह साल के छोटे से फिल्मी करियर में वो मुकाम हासिल किया जो लोग ताउम्र नहीं कर पाते।
अभी आएगा खाना।
पति कब गुजरे तुम्हारे?
हाँ जी, वो जिंदा है।
महज इकतीस साल की उम्र में इस दुनिया को अलविदा कहने वाली smita patil का जन्म सत्रह अक्टूबर उन्नीस सौ पचपन को महाराष्ट्र के पुणे में एक बेहद प्रभावशाली राजनीतिक मराठी परिवार में हुआ था। उनके पिता शिवाजी राव गिरधर पाटिल राजनीति में थे और मां विद्याताई पाटिल एक सामाजिक कार्यकर्ता। पुणे से बारहवीं पास करने के बाद स्मिता मुंबई आ गईं और आगे की पढ़ाई मुंबई यूनिवर्सिटी से की। बतौर न्यूज़ रीडर अपने करियर की शुरुआत करने वाली स्मिता को जब समाचार के वक्त साड़ी पहनने के लिए कहा जाता तो वो जीन्स के ऊपर ही साड़ी लपेट लेती थीं। इसी दौरान उन्हें मराठी फिल्म राजा शिव छत्रपति में एक छोटा सा रोल मिला और इस तरह एक्टिंग की दुनिया में स्मिता ने अपना पहला कदम रखा। वैसे स्कूल कॉलेज के दिनों से ही एक्टिंग उनके शौक में शुमार था।
जीवन साथी साथ में रहना।
पुणे में उनका अधिकांश समय फिल्म एंड टेलीविज़न इंस्टीट्यूट यानी एफ टी आई आई के कैंपस में बीतता था, जिससे सबको लगता कि वो वहाँ की छात्रा हैं। दूरदर्शन में काम करने के दौरान स्मिता की मुलाकात मशहूर डायरेक्टर श्याम बेनेगल से हुई। बेनेगल उन दिनों अपने फिल्म निशांत के लिए एक नया चेहरा तलाश रहे थे और उन्होंने स्मिता को निशांत में काम करने का ऑफर दिया और यही उनके जीवन का टर्निंग पॉइंट साबित हुआ। कुछ कारणों से निशांत की शूटिंग लेट हुई और तब तक श्याम बेनेगल अपनी दूसरी फिल्म चरणदास चोर के लिए भी स्मिता को साइन कर शूटिंग शुरू कर चुके थे।
अपने सत
निशांत से पहले चरणदास चोर बनी और रिलीज हुई। महज दो फिल्मों में काम करके स्मिता ने इंडस्ट्री की तमाम टॉप हीरोइनों की नींद उड़ा दी। इसके बाद 1976 में दुग्ध क्रांति पर बनी फिल्म मंथन में स्मिता का अभिनय देखकर सभी ने दांतों तले उंगली दबा ली। ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर गजब की हिट साबित हुई थी और इसके बाद स्मिता किसी पहचान की मोहताज नहीं रही। साल 1977 में रिलीज हुई फिल्म भूमिका में दमदार अभिनय के लिए उन्हें सिर्फ 21 साल की उम्र में ही पहला नेशनल अवार्ड मिला। महज कुछ ही फिल्मों में काम करने के बाद स्मिता बेहद कामयाब हीरोइंस की फहरिस्त में शुमार हो गईं। आठ फिल्में ही नहीं, स्मिता ने कॉमर्शियल सिनेमा में भी अपनी एक्टिंग का लोहा मनवाया। आखिर साल 1982 में रिलीज हुई फिल्म नमक हलाल में उनका निभाया पूनम का किरदार भला कौन भूल सकता है।
अपने पैरों पर खड़ा हो गया है। अब मैं तुझे और उसे लेकर।
इसी साल रिलीज हुई शक्ति की रोमा तो आप सबको याद होगी। smita patil ने राजेश खन्ना के साथ एक से बढ़कर एक हिट फिल्में दी, जिनमें आखिर क्यों, दिले नादान, नजराना, अमृत, अनोखा रिश्ता प्रमुख हैं। 1985 में आई डायरेक्टर केतन मेहता के फिल्म मिर्च मसाला आज भी smita patil के सशक्त अभिनय के लिए याद की जाती है। स्मिता के फिल्मों की बात करें तो निशांत, चरणदास चोर, भूमिका, चक्र, मंडी, मंथन, अर्थ, बाजार, आज की आवाज़, भीगी पलकें, नमक हलाल, शक्ति, आखिर क्यों, अमृत, आवाम, मिर्च मसाला, वारिस, अनोखा रिश्ता, आपके साथ, दिले नादान, डांस डांस, गुलामी, अल्बर्ट पिंटो को गुस्सा क्यों आता है, आक्रोश प्रमुख हैं।
जिंद ले गया, जिंद ले गया।
smita patil ने अपने छोटे से फिल्मी करियर में लगभग 80 फिल्मों में काम किया है, जिसमें हिंदी ही नहीं मराठी, बंगाली, गुजराती, मलयालम और कन्नड़ भाषा की फिल्में हैं और हर जगह उन्होंने अपने अभिनय की अमिट छाप छोड़ी है। साल 1977 में रिलीज हुई फिल्म भूमिका और साल 1980 में आई चक्र के लिए smita patil को दो बार नेशनल अवार्ड्स भी मिले। इसके अलावा चक्र के लिए फिल्मफेयर अवार्ड भी। साल 1985 में भारत सरकार ने उन्हें पद्मश्री से भी नवाजा। इतना ही नहीं, उन्हें मराठी फिल्मों में अभिनय के लिए भी ढेर सारे अवार्ड्स मिले हैं।
को माफ तू कर दे ये भरम भी।
अब बात एक दिलचस्प वाक्य की जो महानायक अमिताभ बच्चन से जुड़ा है। स्मिता जी की बायोग्राफी के लॉन्च इवेंट में अमिताभ ने smita patil के बारे में हैरान करने वाली बातें बताई थीं। अमिताभ ने बताया कि स्मिता जी की सिक्स्थ सेंस बहुत तेज थी और उन्हें कूली फिल्म के दौरान हुए हादसे का अंदेशा पहले ही हो चुका था। दरअसल हादसे से ठीक एक रात पहले स्मिता को सपना आया था कि अमिताभ घायल हो गए हैं।
इस सपने के बाद वो घबराकर जग गई और अमिताभ को आधी रात तकरीबन दो बजे फ़ोन करके अपने सपने के बारे में बताया। अमिताभ ने हंसकर कहा था कि मैं ठीक हूँ स्मिता जी, आप परेशान ना हो। अगले ही दिन अमिताभ के साथ बड़ा हादसा हो गया था और वो लंबे समय तक जिंदगी और मौत के बीच जंग लड़ते रहे।
ए, ए, देखो देखो साइकिल वाला बुला रहा है।
अरे ये उल्लू।
ते, तेरे बाबा की जमानत का कुछ बंदोबस्त।
आइए अब बात करते हैं smita patil के लाइफ के उस चैप्टर की जिसमें उन्हें प्यार के साथ रुसवाई मिली। साल 1982 में रिलीज हुई फिल्म भीगी पलकें के सेट पर उनकी मुलाकात एक्टर राज बब्बर से हुई, जो दोस्ती से धीरे-धीरे प्यार और फिर बाद में शादी में बदल गई। हालांकि राज बब्बर पहले से ही शादीशुदा थे। उन्होंने 1975 में मशहूर थिएटर आर्टिस्ट नादिरा से शादी की थी और उनके दो बच्चे भी थे। ये सब जानते हुए भी स्मिता राज बब्बर को अपना दिल दे बैठी। आखिर प्यार ही वो चीज़ है जिस पर किसी का जोर नहीं चलता। फिर यहाँ बात दोनों तरफ से ही बराबर थी। दोनों कुछ वक्त के लिए लिव इन में भी रहे और साल 1986 में शादी के बंधन में बंध गए। जहां स्मिता के पेरेंट्स इस रिश्ते के बिल्कुल खिलाफ थे, वहीं राज बब्बर की शादीशुदा जिंदगी में भूचाल आ गया। राज बब्बर अपनी पत्नी और बच्चों को छोड़कर स्मिता के साथ रहने लगे। औरतों के हक के लिए आवाज़ उठाने वाली स्मिता पर दोहरे चरित्र वाली औरत होने का इल्ज़ाम लगा। मीडिया ने उन्हें खलनायिका तक बना दिया। उधर समाज ने होम ब्रेकर का टैग दे दिया। इधर स्मिता चुप थी। वो अपने प्यार, अपनी गृहस्थी को एंजॉय करना चाहती थी, जो शायद कुदरत को मंजूर नहीं था। इसी साल उन्होंने एक बेटे को जन्म दिया और उसका नाम प्रतीक रखा। लेकिन चाइल्ड बर्थ कॉम्प्लिकेशंस के चलते अपने बेटे के पैदा होने के महज पंद्रह दिन बाद यानी तेरह सितंबर 1986 को उनकी मृत्यु हो गई और वो सबको अकेला छोड़ सदा के लिए चली गई। स्मिता को अपनी मौत का आभास भी हो गया था। वहीं उनके मौत से कुछ दिन पहले से ही उनका बेटा प्रतीक भी उनसे अपने आप को दूर कर रहा था। ऐसा लग रहा था जैसे नन्हे बालक को भी अपनी माँ से दूर जाने का आभास हो गया। उनकी मौत के बाद उनको दुल्हन की तरह सजाया गया था। दरअसल स्मिता ने राजकुमार संग फिल्म करते हुए देखा कि शूटिंग के सेट पर अक्सर राजकुमार लेट कर ही अपना मेकअप कराते थे। स्मिता भी अपने मेकअप मैन दीपक सावंत से ठीक वैसे ही मेकअप करने को कहती थी, लेकिन दीपक हमेशा यही कहते कि लेट कर मेकअप करते हुए ऐसा लगेगा कि किसी मुर्दे का मेकअप किया जा रहा है। तब स्मिता ने ये ख्वाहिश जाहिर की थी कि जब वो मर जाएंगी तो उन्हें सुहागन की तरह तैयार किया जाए। उनकी अंतिम इच्छा पूरी करते हुए उनके शव को दुल्हन की तरह सजाकर उन्हें अंतिम विदाई दी गई और इस तरह भारतीय सिनेमा के आसमान का एक चमकता सितारा हमेशा के लिए बुझ गया। स्मिता ने अपने छोटे से फिल्मी सफर में कभी न भूलने वाली परफॉर्मेंस देकर खुद को अमर कर दिया।
बाबूजी, मुझे क्षमा कर दीजिए।
आज के एपिसोड में बस इतना ही। अगली बार फिल्मी दुनिया से जुड़े और भी किस्से कहानियां लेकर हम आपके सामने हाजिर होंगे। फिलहाल हमें दीजिए इजाज़त और हाँ, अगर आपको ये एपिसोड पसंद आया हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। नमस्कार।